ये आर्टिकल Polity का VISION IAS का अक्टूबर मंथ से है। ये जो आर्टिकल है ये आपका है CBI और State के ऊपर। अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि फेडरलिज्म में आप देखो तो सेंटर और State के बीच में एक टसल चल रहा है, उसका एक एलिमेंट CBI भी निकल के आ रहा है। जो CBI है वो सेंटर की बॉडी है और अगर वो State में जाके कोई इन्वेस्टिगेशन करना चाहे तो उसे उस State का परमिशन लेना पड़ता है। तो अभी रिसेंटली क्या हुआ है, ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट गई है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट की CBI के, के मिसयूज़ के कनेक्शन में। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि जो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट है उसके पास कोई एब्सोल्यूट पावर नहीं है कि वो CBI को रोक सके from investigating crimes inside the state, मतलब कि CBI को नहीं रोका जा सकता। इसी बारे में और अगर देखें तो अगर आपको CBI के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आप देखो तो आर्टिकल CBI के बारे में तो बात नहीं की गई है, लेकिन जो आर्टिकल 131 है उसमें बात की गई है किस बारे में, तो जो जो State का जो राइट है, State का जो बेसिक राइट है कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें अगर यूनियन गवर्नमेंट इंटरवीन करती है तो उसके अगेंस्ट कोई भी State जा सकती है कोर्ट। तो यूनियन गवर्नमेंट जो है रिस्पॉन्ड कर रही थी थी to a suit filed by West Bengal government against Union of India under Article 131। जैसा मैंने कहा अंडर आर्टिकल 131 कोई भी State कोर्ट जा सकती है सेंटर के अगेंस्ट। जो आर्टिकल 131 है वो डील करता है आपका original jurisdiction of Supreme Court, जो कि जो कि डील करता है आपके सेंटर और State के रिलेशन का। तो State जो है चैलेंज किया है CBI का जुरिस्डिक्शन कि वो जो इन्वेस्टिगेशन है वो State में कर सकती है कि नहीं। अभी देखिए ऑल टुगेदर आठ ऐसे स्टेट्स हैं जिन्होंने कंसेंट विड्रॉ करके रखा है टू CBI, जैसे महाराष्ट्र, पंजाब, राजस्थान, ऐसे सब स्टेट्स। तो इस तरह से हमने समझा कि क्यों ये न्यूज़ में है। अगर हम प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो CBI के बारे में समझेंगे कि ये एक मेन इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट की। इस ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है। CBI डायरेक्टर के बारे में अगर आप देखोगे तो लोकपाल एक्ट 2013 ने प्रिस्क्राइब किया है कि CBI director shall be appointed किसके रिकमेंडेशन, तो आपका इसमें आएगा पीएम, फिर leader of opposition in Lok Sabha, फिर साथ में आपके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, अगर वो नहीं हुए तो जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो इस तरह से ये आपका अपॉइंटमेंट बॉडी होती है CBI डायरेक्टर की। अगर आप इन्वेस्टिगेशन प्रोसीजर देखो तो सेंट्रल गवर्नमेंट ऑथराइज कर सकती है CBI को कि वो कोई भी केस को इन्वेस्टिगेट कर सके इन अ State, लेकिन उस इसके लिए ज़रूरी है कि वो उस State का कंसेंट भी उसे मिले, मतलब कि परमिशन मिले, तभी वो वहाँ पे जाके इन्वेस्टिगेट कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट लेकिन जब आप कोर्ट के बारे में बात करते हो, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ये ऑर्डर कर सकती है CBI को to investigate such a crime anywhere in the country. मतलब कि कोर्ट के द्वारा फिर आप CBI का कहीं भी यूज़ किया जा सकता है, चाहे वो किस भी, किसी भी State में हो। अगर हम impact of CBI and State देखें तो देखिए, अगर आप CBI और State के बारे में पढ़ रहे हो तो आपको ये ये एंगल ध्यान देना पड़ेगा। एक तो पॉलिटिक्स ओवर फेडरलिज्म, दूसरा impact the functioning of the State, और तीसरा इन्वेस्टिगेशन। मतलब इस तीन एंगल है आपका CBI और State के ऊपर। एक तो आपको समझना पड़ेगा CBI विद इन फेडरलिज्म के एंगल में, मतलब कि ये जो सेंटर और State के बीच में जो टसल है उसमें कैसे CBI है। दूसरा कि State के फंक्शनिंग को कैसे इम्पैक्ट करती है जब CBI आती है, क्योंकि CBI एक सेंट्रल बॉडी है तो State पे क्या इम्पैक्ट करेगी। और तीसरा कि इस टसल के कारण क्या इम्पैक्ट करता है, होता है इन्वेस्टिगेशन पर। तो इस तरह से हमने समझा impact of CBI and State, ठीक है। लेकिन आगे अब समझते हैं कि जो एस्पेक्ट ऑफ फेडरलिज्म है जो कि इफेक्टेड होता है with respect to CBI and State tussle, इसको भी समझने की ज़रूरत है। तो इसको देखते हैं। जो पुलिस है आपका, जब आप पुलिस के बारे में बात करते हो तो ये आपका आता है अंडर सेवन स्केड्यूल, मतलब कि जो पुलिस है ये एक State सब्जेक्ट है, जो है एक State सब्जेक्ट है, ठीक है। और general कंसेंट ऑफ CBI, आपको मतलब कि किसी भी State गवर्नमेंट का कंसेंट लेना पड़ेगा अगर CBI वहाँ पे जाके इन्वेस्टिगेट करना चाहती है। और ये या तो केस स्पेसिफिक हो सकता है कि हर एक केस के लिए CBI परमिशन ले, या इन जनरल भी ओवरऑल इन टोटल कोई भी State परमिशन दे सकती है या फिर वापस ले सकती है। तो ये एक तरह से State का State के पावर में आता है। उसी तरह जो जनरल कंसेंट जो दिया जाता है बाय State, इसमें क्या होता है कि जो CBI को हेल्प होता है in seamless investigation of cases of corruption against central government employee in the State, मतलब कि केस बाय केस फिर उनको परमिशन नहीं लेना पड़ता। अब समझते हैं कि क्या क्या इशू आ रहा है ड्यू टू कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, मतलब कि क्या क्या इशूज़ हैं अगर आप फेडरलिज्म के एंगल से देखो तो। पहला तो है कि कंकरेंट जुरिस्डिक्शन, मतलब कि जो बॉडीज़ है जैसे CBI हो गया या नार्टिक्स नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो जो कि अभी रिसेंटली मुंबई में हमने देखा, ये इनका इनको ज़रूरत होता है मल्टी जुरिस्डिक्शन क्राइम्स, मतलब कि आप सेंटर का भी इसमें रोल है और State का भी, क्योंकि इसको अलग अलग State में जाके इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है। Yet its concurrence with the local police force and pre-emption causes recurrent federal issue. मतलब कि जैसा आपने रिसेंटली न्यूज़ में भी पढ़ा होगा कि जो नेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है या CBI है, इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा टसल हो रहा है, स्पेशली उन स्टेट्स में जहाँ पे सेंट्रल पार्टी और State पार्टी अलग है, अलग है, मतलब कि सेंटर में बीजेपी है और State में कोई और अलग पार्टी है। तो दूसरा कि power tilt tilted to centre, मतलब कि ये सब जो बॉडीज़ है इसके थ्रू देखा गया है कि जो पावर है वो सेंटर को ज़्यादा मिल रही है कंपेयर टू द स्टेट्स, तो ये पावर टिल्टेशन दिखा रहा है टू सेंटर।
तीसरा है complexity of article 131। Supreme court ने बहुत ज़्यादा हेट्रोजीनियस डिसीजन लिया है on whether state can challenge the centre under article 131। मतलब कि जो आर्टिकल 131 है ये भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, इस पर उतनी क्लैरिटी नहीं है कि आ, क्या State चैलेंज कर सकता है सेंटर को अंडर आर्टिकल 131। फिर चौथा पॉइंट है कि no body to foster coordination, manage bargaining and conflict resolution. मतलब बहुत सारे हमारे बॉड कमिटीज़ बने जिन्होंने रिकमेंड किया है कि एक ऐसी प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ पे सेंटर और साथ में सेंटर टू State और State और, और दूसरे State के बीच में एक कोऑर्डिनेशन बन सके। मतलब ये जो कन्फ्लिक्ट आते रहता है State State के बीच में, जैसे मणिपुर आसाम हो गया या फिर अलग अलग साउदर्न स्टेट्स के बीच में, तो ये कन्फ्लिक्ट का कोई प्लेटफॉर्म यूज़ बनाना चाहिए और उसे कंटिन्यूसली यूज़ करना चाहिए। और जो एग्जिस्टिंग भी बॉडीज़ हैं जैसे इंटर State काउंसिल, सेक्रेटेरिएट, इसका भी यूटिलाइजेशन होना चाहिए। ये हमारा सरकार या कमीशन का आपका रिकमेंडेशन है। पांचवा है कि centralisation of power creating friction, मतलब कि ये जो बार बार तू तू मैं मैं हो रही है सेंटर और State के बीच में, ये दिखा रहा है एक तो पावर किस तरह से सेंट्रलाइज्ड हो रही है सेंटर की तरफ और उसके कारण कैसे फ्रिक्शन क्रिएट हो रहा है बिटवीन सेंटर एंड State. छठा है कि डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़, जैसा मैंने आगे भी बताया कि क्या हो रहा है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो अलग है, सेंटर में कोई और है और State में अलग है, तो उसके कारण भी आपका कॉम्प्लिकेशन अराइज हो रहा है। तो वे फॉरवर्ड क्या होगा, तो वे फॉरवर्ड में आप लिखोगे कि ज़रूरत है ट्रांसपेरेंसी और कोऑर्डिनेशन का, साथ में जो सरकारिया कमीशन या पुंछी कमीशन का रिकमेंडेशन है उसको पूरी तरह लागू करना चाहिए। इन लोगों ने क्या क्या, इन कमिटीज़ ने क्या क्या रिकमेंडेशन दिए हैं, इनके रिकमेंडेशन है जैसे कि जो ऑफिस ऑफ गवर्नर है वो अपॉलिटिकल होना चाहिए। देखा गया है कि गवर्नर को, गवर्नर एक टूल हो जाता है सेंटर का, अगर सेंटर को कुछ भी करवाना है State से तो वो गवर्नर के थ्रू करवाता है, तो इससे बहुत ज़्यादा टसल हो रहा है। उसी तरह जो इंटर State काउंसिल है उसका भी यूटिलाइजेशन अच्छे से नहीं हो रहा है। साथ में जो प्रेसिडेंट का वीटो है ऑफ द लेजिस्लेशन, मतलब guidelines clarity clearly lay down करना चाहिए किसका, तो प्रेसिडेंट कैसे वीटो करेगा लेजिस्लेशन, मतलब कि अगर कोई State कोई लेजिस्लेशन बनाता है तो प्रेसिडेंट कैसे और किस टॉपिक किस इशू पे उसका वीटो कर सकता है। तो इस तरह से जो ये कमीसी, कमीशन और कमिटीज़ बनती है इनके रिकमेंडेशन को भी फॉलो करना चाहिए। ये फॉरवर्ड वे फॉरवर्ड में आप लिखोगे। तीसरा पॉइंट है कि जो फिस्कल स्पेस है उसको मेंटेन करना चाहिए, मतलब कि फिस्कल यानी कि फिनांस, State का ज़्यादा मतलब कि टैक्सेस कलेक्शन कम होते जा रहा है, लेकिन उनके फंड, उनके जो एक्सपेंडिचर है वो इंक्रीज़ किया होते जा रहा है। तो ज़रूरत है कि जो ये फिस्कल स्पेस है, मतलब कि State को और ज़्यादा ऑटोनॉमी और पावर देना चाहिए फिनांस कलेक्शन का, टैक्स कलेक्शन का। जीएसटी के बाद क्या हुआ है कि जो State का जो पावर है in regards to fund collection through taxes वो बहुत कम हो गया है। तो इस बारे में भी हम वे फॉरवर्ड में दे सकते हैं। चौथा इलेक्ट्रल रिफॉर्म। इलेक्ट्रल रिफॉर्म मतलब कि जो भी मनी पावर हुआ, मसल पावर हुआ, इसका मिस यूटिलाइजेशन जिस तरह से होता है इलेक्शन में, बाकी जो भी जो इलेक्शन कमीशन का रोल है और बाकी भी जो इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स है उनकी भी ज़रूरत है। उससे क्या होगा कि हमारी डेमोक्रेसी स्ट्रेंथन होगी और हमारा फेडरल स्ट्रक्चर भी अच्छा होगा, स्ट्रांग होगा और नेशनल इंटरेस्ट और State इंटरेस्ट दोनों का ख्याल रख पाएगा। तो इस तरह से हमें इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स की भी ज़रूरत है। साथ में जो स्पेसिफिक रिकमेंडेशन भी है लाइक CBI के लिए, जैसे कि हम European principle of subsidiarity follow कर सकते हैं, उसी तरह CBI को स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन दे सकते हैं, साथ में एक कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम इवॉल्व कर सकते हैं of cooperation of legislative, executive and judiciary, मतलब जो सेपरेशन ऑफ पावर है और क्लैरिटी है वो मेंटेन रहे। तो इस तरह से हमने समझा specific recommendation for bodies like CBI और साथ में ओवरऑल CBI का से रिलेटेड जो टसल चल रहा है उसके बारे में। Thank you.